Hello guys, my name is Rachna Nawani, welcome to Bio Chem Tutorial. आज के लेक्चर में हम P B R three twenty two के ऊपर डिस्कस करेंगे, जिसमें कि हमने cloning vector के ऊपर डिस्कस करना है। प्रीवियस लेक्चर में भी हमने cloning vector के ऊपर डिस्कस करा था। आज के लेक्चर में हम ओ आर आई और सेलेक्टेबल मार्कर्स के ऊपर डिस्कस करेंगे, किस तरीके से ये फंक्शन करते हैं प्लाज्मिड के ऊपर और क्या इनका इम्पोर्टेंट रोल है। ये हमारे पास डायग्राम है P B R three twenty two. एक तरफ हमारे पास यहाँ पर दो तरीके से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस को हम शो करते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर एम्पीसिलिन है और यहाँ पे टेट्रासाइक्लिन है। तो एम्पीसिलिन आर लिखा हुआ है, ampicillin R means ampicillin resistance, tetra और यहाँ पर टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस है। ये दोनों ही हमारे पास एंटीबायोटिक होते हैं। हमें एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस या recombinant हुए हैं या नहीं हुए, उसके लिए हमें ये कल्चर मीडियम में इनको चेक करना पड़ता है। जो भी हमने recombinant कराए फॉरेन डीएनए को, तो उसके लिए हम इन दोनों ही एंटीबायोटिक को चेक करते हैं, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस को चेक करते हैं। तो चलिए फिर अब देखिएगा, ये हमारे पास इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर एक साइट है जिसको आपने ओ आर आई नाम दिया। प्रीवियस लेक्चर में भी हमने इसके ऊपर डिस्कस किया था। ओ आर आई मीन्स वो साइट जहाँ पर, अब यहाँ पर एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस है, यहाँ पर हम रेजिस्टेंस को चेक करते हैं कि हमने जो हमने फॉरेन डीएनए या एलिन पीस ऑफ डीएनए डाला है इस प्लाज्मिड के अंदर स्पेसिफिक साइट पर, स्पेसिफिक साइट पर मीन्स सिलेक्टेबल मार्कर की मदद से वहाँ पर कट करके लाइगेज एंजाइम्स की मदद से उसको वहाँ पे चिपकाया है, ठीक है, उसको ऐड करा है। उसके बाद हमने ये भी तो चेक करना है कि वो recombinant हुआ है या नहीं हुआ है, तो उसके लिए हम उसको कल्चर मीडियम में ग्रो कराएँगे। अगर वो ग्रो करता है और नहीं करता है, कंडीशन कौन सी आती है, तो हम ये कल्चर मीडियम में जा कर के चेक करेंगे कि इन दोनों के लिए वो रेजिस्टेंस है नहीं है। तो यहाँ पर ओ आर आई मीन्स जहाँ पर ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन होता है, उस साइड को हम ओ आर आई कहते हैं। अब रिप्लिकेशन जब बनेगा, हमारा फॉरेन डीएनए आएगा, बन करके तैयार होगा, recombinant होगा, तभी तो उसमें रिप्लिकेशन होगा। उस साइट को हम ओ आर आई कहते हैं। अब देखिएगा नेक्स्ट है यहाँ पर रोप। रोप यहाँ पर प्रोटीन को कोड्स करता है, ठीक है। रोप क्या करता है, कोड्स फॉर प्रोटीन, ये प्रोटीन को कोड करता है और रिप्लिकेशन में हेल्प करता है, ठीक है। Require for DNA replication.
ठीक है, प्रोटीन को कोट करेगा और कोट करने के बाद डीएनए के रिप्लिकेशन में मदद करता है या रिप्लिकेशन के लिए ज़रूरी होता है। तो रोप वो साइड है जहाँ पर ये डीएनए को कोट करेगा और रिप्लिकेशन के लिए ज़रूरी होगा। अब हम अपने केवल यहाँ पर इन दोनों पॉइंट्स को देखिएगा, एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस और टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस, जो ये दो साइट आपके पास यहाँ पर है, आप इनको फोकस कीजिएगा। टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस में बाम वन और साल वन है, इनको हमने देखना है और इन्हीं साइट पर हमने इसकी इन्हीं साइट पर क्या करना है, कट करना है। फर्स्ट कट हम टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस की साइट पर करेंगे, यहाँ पे करेंगे किसी स्पेसिफिक साइट पर। सपोज हमने यहाँ पर सिलेक्टेबल मार्कर की मदद से हमने यहाँ पे कट लगाया, क्योंकि ये हमारे डिजायरेबल प्लेस है, ठीक है, अपने डिज़ायर के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे कट कर रहे हैं और अपने डिज़ायर के अकॉर्डिंग ही अपनी डिज़ायरेबल फॉरेन जीन को यहाँ इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है, इंसर्ट कर रहे हैं तो लाइगेज की मदद से यहाँ हम उसके साथ इंसर्ट कर रहे हैं। मॉलिक्यूलर सीजर की मदद से हमने कट करा था, लाइगेज की मदद से हम इस स्पेसिफिक साइट पर उस फॉरेन डीएनए को कट करें। सपोज हमारे पास ये फॉरेन डीएनए है, यहाँ पे जो ड्रॉ है, तो इसको हमने इसकी स्पेसिफिक साइट पे कट करा और कट करके हम क्या करेंगे, अगर हम कट करने के बाद हम इस डीएनए को यहाँ पर जोड़ देंगे तो अब हमारे पास ये डीएनए आ गया। फिर हमने चेक करना है कि जो हमने फॉरेन डीएनए यहाँ इंसर्ट करा था क्या वो लाइगेट हुआ है या नहीं हुआ है। तो उसके लिए हम कल्चर मीडियम का यूज़ करेंगे। उसके लिए हमारे पास दो नए वर्ड्स आएंगे, recombinant and non recombinant, transformant and non transformant, ठीक है। अगर वो रिकॉम्बिनेशन हुआ है, इसके साथ जुड़ गया है, नया करेक्टर आ गया तो उसको recombinant कहेंगे, नहीं हो पाया तो नॉन recombinant कहेंगे। इसको हम चेक कैसे करेंगे, इसको हम कल्चर मीडियम की मदद से चेक करेंगे, एंजाइम्स की मदद से चेक करेंगे कि recombinant हमारा जो फॉरेन डीएनए है इंसर्ट हो करके प्लास्मिड के अंदर इंसर्ट हुआ है, रिकॉम्बिनेशन हुआ है उसका या नहीं हुआ है, इसको हम चेक करेंगे। तो देखिएगा सिलेक्टेबल मार्कर्स भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। प्रीवियस लेक्चर में आपने सिलेक्टेबल मार्कर्स के बारे में पढ़ा कि इसमें क्या होते हैं, मॉलिक्यूलर सीजर आप इसको कहते हैं, एंडोन्यूक्लियस एंड एक्सोन्यूक्लियस के बारे में हमने डिस्कस करा। एंडो मीन्स जो इनसाइड की तरफ से कट कर रहा है, एक्सो मीन्स जो उसकी साइड से कट कर रहा है, ठीक है। तो सिलेक्टेबल मार्कर्स को आपने मॉलिक्यूलर सीजर कहा। अब सिलेक्टेबल मार्कर्स में हम दो चीज़ की स्टडी करते हैं, transformant and non transformant. Transformant means recombinant and non transformant means जो recombinant नहीं हुए, ठीक है। अब transformant एंड non-transformant को आप और डिटेल से समझोगे तो इसको समझने के लिए जो हमारे पास डिज़ायरेबल जीन है या डिज़ायरेबल डीएनए है, ठीक है, तो डिज़ायरेबल हमारे पास जो डीएनए उसका टेस्ट करेंगे हम कि ये recombinant हुआ है या नहीं हुआ है। तो उसको चेक करने के लिए हमने recombinant या नॉन recombinant के लिए चेक कर, रिकॉम्बिनेशन भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता। अगर हमने सही साइड पर नहीं जोड़ा है, लाइगेट नहीं हुआ है प्रॉपर तरीके से, लाइगेज एंजाइम ने सही काम नहीं करा है, तो वो recombinant नहीं होगा, नॉन recombinant बन जाएगा। तो इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, recombinant and non recombinant को test for recombinant and non recombinant किसके लिए चेक कर रहे हैं, डिजायरेबल डीएनए के लिए चेक कर रहे हैं। तो इसके लिए हमने उसको <clears throat> अगर हमने टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस पर उसको लाइगेट करा है तो हम पहले एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस की कल्चर मीडियम में उसे ग्रो कराएंगे, ठीक है। अगर हमने टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस पर उसको लाइगेट करा है तो हम उसको कल्चर मीडियम में <clears throat> ampicillin medium में ग्रो कराएंगे, एम्पीसिलिन मीडियम में उसे कल्चर कराएंगे तो वो ग्रो हो जाता है। अगर हमने, अगर हमने इस डिज़ायरेबल डीएनए को टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस की साइट पर ऐड किया है, लाइगेट किया है, अगर हम फिर इसको इस मीडियम में, कल्चर मीडियम में डालेंगे, अगर टेट्रासाइक्लिन मीडियम में अगर ये ग्रो नहीं करेगा तो it means ये यहाँ पर हमारे पास जो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस के जो जीन्स थे वो ग्रो नहीं कर रहे हैं, तो it means इससे प्रूव होता है जो हमने फॉरेन डीएनए डाले हैं, क्योंकि उनका बिहेव चेंज हो गया, उनका स्ट्रक्चर चेंज हो गया, तो इसका मतलब जो हमने फॉरेन डीएनए डाले हैं इस मीडियम में, ठीक है, इस टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस के साइड में वो recombinant हो गए हैं, इसका मतलब वो कल्चर मीडियम में ग्रो नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि उनका बिहेव चेंज हो गया है, अब उनके पास टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वो recombinant हो गए हैं, ठीक है। अब देखिएगा एम्पीसिलिन मीडियम में अगर हम उनको ग्रो कराएंगे तो वो एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस में ग्रो कर देंगे, क्योंकि देख लीजिएगा उस साइड में हमने कोई भी फॉरेन डीएनए या कोई भी कट नहीं लगाया है, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस में हमने कट लगाया है फॉरेन डीएनए के लिए। अगर जब हमने कट लगाया तो चेक करना है हमने कि ये फॉरेन डीएनए यहाँ पर लाइगेट हुआ है या नहीं हुआ है, मीन्स recombinant है हुआ है या नहीं हुआ है, या इसके लिए हम इसको क्या करेंगे चेक करने के लिए दोनों ही एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस मीडियम में कल्चर कराएंगे, ग्रो कराएंगे। फर्स्ट अगर हमने एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस में उसको ग्रो कराया तो एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस मीडियम में उस कल्चर मीडियम में एक पेट्री डिश लेंगे। इस कल्चर मीडियम में अगर ये ग्रो कर लेते हैं एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस में, it means non recombinant है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसके लिए रिकॉम्बिनेशन हुआ ही नहीं। अगर हम टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस कल्चर मीडियम में से ग्रो कराते हैं, अगर वो ग्रो नहीं होते हैं, अब देखिए क्यों नहीं होते, क्योंकि हमने उनमें कोई छेड़छाड़ नहीं करी, कोई डिज़ायरेबल जी, जीन नहीं डाला, डीएनए नहीं डाला, तो वो recombinant नहीं हुए। तो इसका मतलब अब यहाँ पर क्या हो गए, ये recombinant हो गए। क्यों? क्योंकि इनमें डीएनए हमने फॉरेन डीएनए डाला था, recombinant हो गए, तो इसलिए ये इस कल्चर मीडियम में ग्रो नहीं करेंगे, ग्रो नहीं करेंगे। It means ये क्या हो गए, recombinant हो गए, recombinant हो गए, इनका कैरेक्टर, इनका डीएनए चेंज हो गया। अब ये recombinant हो गया हमारे पास, तो इसका मतलब जो recombinant हो गए वो transformant है, जो recombinant नहीं हुए, अब एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस के लिए recombinant नहीं हुए थे, it means ये क्या है, non-transforment। अब हमने यहाँ पर पढ़ा recombinant and non recombinant. अब हम नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं, insertional inactivation. This is most most important. ये जो टॉपिक है आपके पास, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है insertional inactivation. इसी के मीनिंग में, इसी के वर्ड में ही इसका मीनिंग छुपा हुआ है। इंसर्शनल, इंसर्शनल मीन्स इंसर्ट करना, inactivation मीन्स उसे क्या करना, insert foreign DNA into plasmid. Plasmid में फॉरेन डीएनए को क्या करना, इंसर्ट करना, और इंसर्ट करने के बाद उसकी एक्टिविटी को देखना, उसको हम इंसर्शनल inactivation कहते हैं। इंसर्शनल किसको इंसर्ट कर रहे हैं, किसको इंसर्ट करें, फॉरेन डीएनए को। हम बार बार यही पढ़ रहे हैं, ये हमारे पास क्या है, प्लाज्मिड है। हम प्लाज्मिड में किसको इंसर्ट करेंगे, फॉरेन डीएनए को इंसर्ट करेंगे, तो उसी को हम इंसर्शनल inactivation कहते हैं। एक बार दोबारा से, इंसर्शनल inactivation में ये हमारे पास प्लाज्मिड है P B R three two two, इसमें हम फॉरेन डीएनए को जब इंसर्ट कर रहे हैं तो उसकी एक्टिविटी को हमने चेक करना है, उसकी एक्टिविटी हम देखेंगे तो उसी को हम इंसर्शनल inactivation कहेंगे। अब ध्यान देना, insert foreign DNA into plasmid, इस प्लाज्मिड में हमने क्या करा, फॉरेन डीएनए को इंसर्ट करा। इंसर्ट करने के बाद उसकी एक्टिविटी हमने देखनी है कि प्लाज्मिड में हमने इंसर्ट तो कर लिया, लेकिन इंसर्ट करने के बाद उसकी एक्टिविटी क्या हो रही है, तो उसकी एक्टिविटी को हम चेक करेंगे। तो एक्टिविटी को हम चेक करेंगे तो एक्टिविटी को कैसे चेक करेंगे, ये प्लाज्मिड है, प्लाज्मिड में क्या होता है हमारे पास, डीएनए होता है, ठीक है। तो प्लाज्मिड में हमारे पास डीएनए होता है, उसके साथ साथ इस प्लाज्मिड में हमारे पास क्या होता है, क्रोमोजेनिक सब्सटेंस होते हैं, ठीक है। प्लाज्मिड में क्या होता है, क्रोमो, क्रोमो मीन्स जो कलर सब्सटेंस देते हैं उनको हम क्रोमोजेनिक सब्सटेंस कहते हैं। तो इस प्लाज्मिड में क्रोमोजेनिक सब्सटेंस होता है और उनके साथ साथ इसमें बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम होता है। ये आपको इंपॉर्टेंट है। प्लाज्मिड में क्या होता है, क्रोमोजेनिक सब्सटेंस होते हैं और ये बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम्स होते हैं इसमें, ठीक है। तो बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम्स अगर इसमें प्रेजेंट है, ठीक है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम्स की वजह से क्या करता है ये? <clears throat> अगर इस एंजाइम्स की प्रेजेंस में ये अगर आपके पास क्या होता है, ब्लू कलर की कॉलोनीज फॉर्मेशन करता है, तो it means ये क्या हुआ, ये रिकॉम्बिनेंट नहीं हुआ, ये नॉन transforment है, ठीक है। अगर कोई भी, अब हमने यहाँ पे चेक करा था टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस मीडियम में अगर ये ग्रो नहीं करते तो it means ये रिकॉम्बिनेशन हो गया, इनका recombinant हो गए। अब हम यहाँ पर फिर दोबारा से इंसर्ट करने के बाद, ठीक है, क्या करा हमने, Insersational inactivation मीन्स प्लाज्मिड के अंदर हमने फॉरेन डीएनए को इंसर्ट कर दिया। फिर हम चेक कर रहे हैं इंसर्ट करने के बाद उसकी एक्टिविटी को इनएक्टिवेट करना, inactivate the activity of plasmid. Plasmid की एक्टिविटी को हम किस तरीके से इनएक्टिवेट करेंगे, तो इसको चेक करने के लिए जो हमारे पास ये प्लाज्मिड है, इसमें डीएनए होता है, इसके साथ साथ इस प्लाज्मिड में हमारे पास क्या होता है, क्रोमोजेनिक सब्सटेंस होते हैं और बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम होता है। इस एंजाइम्स में जैसे ही हमने क्या करा, कल्चर मीडियम में डाला, तो इसमें क्या होता है, अगर ब्लू कलर की कॉलोनीज हमारे पास यहाँ पे बनती है तो it it means जो हमने फॉरेन डीएनए इंसर्ट किया था, कहाँ इंसर्ट किया था, प्लाज्मिड में इंसर्ट करा था, तो उसकी अगर ब्लू कलर की <clears throat> कॉलोनीज़ की फॉर्मेशन हो जाती है तो इसका मतलब ये हमारे पास क्या है, recombinant नहीं हुआ है, नॉन recombinant बन गया। It means non transformant हो गया। अगर इसी प्लाज्मिड को जो हमारे पास हम इंसर्ट कर रहे हैं प्लाज्मिड में फॉरेन डीएनए को, ठीक है, तो इंसर्ट कर रहे हैं, तो ये अगर बीटा गैलेक्टोसाइडेज मीन्स क्रोमोजन्स या कलर क्रोमोजन्स के साथ या बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम्स के साथ कोई भी कलर नहीं देते हैं, ये क्या करता है, कलर सब्सटेंस देता है। इसके प्रेजेंस में, इस एंजाइम्स की प्रेजेंस में कोई भी कलर नहीं देता है, तो it means ये recombinant हो गया। recombinant हो गया तो मीन्स ये क्या हो गया हमारे पास, transformant. Transformant means recombinant. तो it means जो हमने इंसर्ट करा था वो इंसर्ट हो गया है, उसमें recombinant हो गया है, वो हमारे पास transforment हो गया है। तो इस तरीके से Insersational activation में बीटा गैलेक्टोसाइडेज जो एंजाइम्स है, अगर प्लाज्मिड उसकी प्रेजेंस में या उसके साथ ब्लू कलर की कॉलोनीज बनाता है। एक बार दोबारा से हम इंसर्ट प्लाज्मिड में फॉरेन पार्टिकल्स को इंसर्ट करने के बाद जो प्लाज्मिड में जो उसका क्रोमोजेनिक सब्सटेंस होते हैं या बीटा गैलेक्टोसाइडेज होता है, इंसर्ट करने के बाद अगर ये ब्लू कलर की कॉलोनीज की फॉर्मेशन करते हैं तो इसमें it means blue colour की कॉलोनीज देते हैं, तो it means जहाँ पर कॉलोनीज बनती है, टेट्रासाइक्लिन में भी हमने पढ़ा था, it means resistance नहीं है, it means क्या है <clears throat> उसके लिए अब हमारे पास क्या है, recombinant हो गया है, कॉलोनीज बन गई तो it means recombination. अगर सपोज कॉलोनीज बन गई तो it means non recombinant है, ठीक है।
It means non recombinant है। अगर ब्लू कलर की कॉलोनीज की फॉर्मेशन नहीं होगी तो इट मीन्स वो क्या है, transforment, और जिसको हम recombinant डीएनए हमारे पास फॉर्मेशन हो गई। इसी को हम इंसर्शनल inactivation कहते हैं। इंसर्शनल मीन्स इनएक्टिवेट करना, ठीक है, किसको इनएक्टिवेट करना, इंसर्शनल मीन्स इंसर्ट करना, ठीक है, इंसर्शनल मीन्स इंसर्ट करना, किसको इंसर्ट करना, फॉरेन डीएनए को किस में इंसर्ट करना, प्लाज्मिड में इंसर्ट करना। फिर उसके एक्टिविटी को हम चेक करते हैं, अगर बीटा गैलेक्टोसाइडेज के साथ क्या होता है, ब्लू कलर की कॉलोनीज देता है तो इट मीन्स वो नॉन रिकॉम्बिनेंट है। अगर ब्लू कलर की कॉलोनीज की कल्चर मीडियम में फॉर्मेशन नहीं होती है तो इट मीन्स वो क्या है, recombinant, वो क्या है, transforment की फॉर्मेशन करता है। तो इस तरीके से आज के लेक्चर में केवल हमने दो ही पॉइंट को कवर किए, ठीक है। सिलेक्टेबल मार्कर्स की मदद से हम उसकी, अ, recombinant and, uh, recombinant and non recombinant को हम चेक करते हैं। उसके बाद हमने इंसर्शनल inactivation के बारे में पढ़ा। आई थिंक कि स्टूडेंट आपको ये टॉपिक समझ में आएगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसकी और डिटेल्स स्टडी करेंगे। Thank you for watching.